लोग परेशान हैं, लोग नाराज़ हैं। और जब कारोबारी नाराज़ हो जाए तो समझ लेना चाहिए कि आने वाले कल में जब भी चुनाव होंगे तो इस नाराज़गी का असर चुनावों पर पक्का पड़ेगा। शायद इस बात की जानकारी सत्ताधारी दल को नहीं है। जब मैं सत्ताधारी दल की बात करता हूं तो मैं कह रहा हूं भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में भी सरकार है और Jammu Kashmir में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा भी भारतीय जनता पार्टी से ही हैं। हालांकि वो एक संवैधानिक पद पर हैं और जब से आए हैं तब से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि सभी दलों के नेताओं से मिलें, सभी दलों के नेताओं से बातचीत करें और सबको ये महसूस करवाएं कि वो एक संवैधानिक पद पर हैं और उनके लिए सब तमाम जितने भी राजनीतिक दल हैं सब एक बराबर हैं। मगर अब आम आदमी की सोच को और आम आदमी की समझ को क्या करिएगा जो ये कहता है कि Jammu Kashmir में तो भाजपा की सरकार है। अब सत्य क्या है उसको एक तरफ रखिए और आइए आपको ये बताने की कोशिश करते हैं कि लोग नाराज क्यों हैं। शराब के ठेकों का ई ऑक्शन हुआ, उस ई ऑक्शन के बाद जो कुछ हुआ उसको लेकर लोग नाराज हैं। माइनिंग के जो ठेके बांटे गए हैं उन ठेकों को लेकर लोग नाराज हैं। दो तीन ग्रुप्स की ओर इशारे करके लोग ये कह रहे हैं कि ये ठेके फलां फलां ग्रुप्स को दिए गए हैं और इन ग्रुपों का Jammu Kashmir से कोई ताल्लुक नहीं। आम जो ठेकेदार Jammu Kashmir का है उसको नुकसान हो रहा है। ये तक कहा जा रहा है कि स्मार्ट सिटी के जो स्मार्ट सिटी का जो काम Jammu Kashmir में चल रहा है, उस खासकर जम्मू में जो काम चल रहा है, उस काम को उस काम के ठेके भी मैक्सिमम जो हैं उन लोगों को दिए गए हैं जो Jammu Kashmir के बाशिंदा नहीं है, जो Jammu Kashmir के डोमिसाइल नहीं है। हालांकि कॉम्पिटिटिव बेसिस पर होता है और कॉम्पिटिटिव बेसिस पर जब आप ई टेंडरिंग करते हैं, टेंडर कोई भी लगा सकता है और किसी का भी टेंडर, किसी को भी ये टेंडर मिल सकता है और मिलने के बाद कोई भी काम कर सकता है। ये पूरे देश भर में होता है, Jammu Kashmir में पहली बार हो रहा है। लेकिन यहां का ठेकेदार ये कहता है कि हम एक आतंकवादग्रस्त केंद्र शासित प्रदेश में रहते हैं, जो आतंकवादग्रस्त और अलगाववादग्रस्त केंद्र शासित प्रदेश पिछले 30 साल से लगातार आतंकवाद और अलगाववाद झेल रहा है और उससे लड़ाई भी लड़ रहा है। इस आतंकवाद और अलगाववाद की भट्टी में ये यहां का कारोबारी कहता है कि जो नुकसान हमारा हुआ, जो परेशानियां हमको झेल झेलनी पड़ी, वो सब परेशानियां झेलकर, वो सब परेशानियां झेलकर, वो हर तरह की तकलीफ बर्दाश्त करके हम लोगों ने यहां पर कारोबार नहीं छोड़े। हम लोग लगातार यहां पर अपना कारोबार करते रहे इस आशा में कि यहां से आतंकवाद खत्म होगा, अलगाववाद खत्म होगा। वो दिन आएगा जब Jammu Kashmir में भी 18-18 घंटे के लिए दुकानें खुली रहेंगी, 18 घंटे कारोबार होगा। हम यही सपना देखते आए। केंद्र शासित प्रदेश जब Jammu Kashmir बना, हमको लगा शायद अब हमारे दिन बदलने वाले हैं। हमको लगा कि शायद अब इन्वेस्टमेंट बहुत बड़े पैमाने पर हम लोग यहां पर करेंगे और उस इन्वेस्टमेंट के बड़े फायदे भी हम ही को होंगे। लेकिन देखने को यह मिला कि 5 अगस्त 2019 के बाद जहां जहां बहुत सारी चीजें परिवर्तित हो गई, वहां पर यह भी हो गया कि अब Jammu Kashmir में कारोबार से लेकर दुकान से लेकर ठेकेदारी तक ऑलमोस्ट हर चीज में आप इतने जबरदस्त कंपटीशन में आ गए हैं कि उस कंपटीशन में हम लोग मुकाबला करना भी चाहें तो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सत्ता में कुछ लोग ऐसे बैठे हैं, सरकार में कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो लोग जितने भी अलग-अलग प्रदेशों से लोग यहां पर टेंडरिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनका, उनकी मदद करने का काम कर रहे हैं। ये इल्जाम हो सकता है, हो सकता है ये सत्य भी ना हो, लेकिन ये बात सरकार के सामने रखने वाला कोई नहीं है। ये चीज और ज्यादा इन तमाम लोगों को खलती है। 2014 से पहले के समय के बारे में आम लोग ये कहते हैं कि तब भाजपा विपक्ष का काम करती थी और मजबूत विपक्ष के तौर पर सरकार के समक्ष ये सारी बातें रखती थी, लाठी डंडा भी खाती थी, थाने के चक्कर भी भाज-, भाजपा के नेताओं को लगाने पड़ते थे, लेकिन आम लोगों की बात रखने में भाजपा कोई कसर बाकी नहीं रखती। लेकिन 2014 से आज 2021 है, 7 साल में भाजपा सत्ता में है और इन 7 सालों में विपक्ष हमको नजर नहीं आया। जिस तरीके से विपक्ष को आम लोगों की बात, कारोबारियों की बात, शराब के कारोबारियों की बात, माइनिंग के, माइनिंग के साथ जुड़े हुए ठेकेदारों की बात या बाकी आम ठेकेदारों की बात सरकार के सामने रखनी चाहिए थी, सत्ताधारी दल के सामने रखनी चाहिए थी, उस तरीके से विपक्ष अपनी बात नहीं रख रहा। उन्होंने कहा दबे लफ्जों में बात करने से बात बनने वाली नहीं है। विपक्ष को उसी तरीके से सरकार के समक्ष बात रखनी चाहिए जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी 2014 से पहले रखा करती थी। सरकार भी समझती थी कि ये आम लोगों का दर्द है, आम लोगों की तकलीफ है, आम लोगों की परेशानी है, उसको दूर करने के लिए सरकार उसके बाद हर संभव प्रयास करती है। लेकिन आज विपक्ष बटा हुआ है और सिर्फ बटा हुआ ही नहीं है बल्कि विपक्ष अपना राजनीतिक अस्तित्व तलाश कर रहा है कि आने वाला कल हमारे लिए क्या है। विपक्ष इस परेशानी में है कि चुनाव कब होंगे और होने, चुनाव होने से पहले क्या हमको चुनावों की तैयारी करने का समय मिलेगा, लोगों को किस तरीके से हम प्रभावित करेंगे, लोगों को किस तरीके से हम मोह सकते हैं, इन सब चक्रों में विपक्ष पड़ा हुआ है। शायद यही वजह है कि विपक्ष के पास समय नहीं है कि विपक्ष आम लोगों की बात सुने, विपक्ष आम जम्मू के नागरिक की, आम कश्मीर के नागरिक की बात सुने और उस बात को सुनकर सरकार के समक्ष उस बात को जोर शोर के साथ रखे। क्या कमी है, क्या कमजोरी है विपक्ष में, ये तो विपक्ष के नेताओं को मालूम होगा, लेकिन ये आम कारोबारी है, ये आम ट्रेडर है, ये आम बिजनेसमैन है, ये आम ठेकेदार है जो परेशान है। अब सत्ताधारी दल के नेता, इन्हें भी आने वाले कल में चुनाव में उतरना है और चुनाव में उतर, जब ये सभी लोग उतरेंगे तो जाहिर सी बात है जब कारोबारी दुखी और परेशान होता है तो उसका असर आपको भले ही आज नजर न आए, लेकिन जिस समय चुनाव होंगे आपको वो असर साफ तौर पर दिखेगा, क्योंकि हर कारोबारी या हर आम नागरिक Jammu Kashmir का ये जानता है कि हम एक ऐसे मजबूत लोकतंत्र का हिस्सा हैं जिस मजबूत लोकतंत्र में चुनाव एक ऐसा समय है जब हम अपने गुस्से का इजहार कर सकते हैं, जब हम सरकार को ये बता सकते हैं कि हम आपकी पॉलिसी से नाराज हैं, हम आपके किए हुए काम से नाराज हैं, हम जहां 370 के हटने का समर्थन करते हैं, हम जहां 35 ए के हटने का समर्थन करते हैं, वहीं 35 ए के और 370 के खत्म होने के बाद जो बदलाव यहां पर आए, उन बदलावों से अगर हमें नुकसान हुआ है और आपने उस नुकसान की भरपाई करने की कोशिश नहीं की है, तो इस बात का आपको आंकलन हम चुनाव में कराएंगे। चुनाव से पहले तो संभव ही नहीं है, क्योंकि आम आदमी के पास, आम आदमी ये मानता है कि मेरे पास कौन सी ताकत है जिस ताकत के जरिए मैं सत्ताधारी दल को या सत्ता में बैठे हुए नेताओं को, लोगों को ये बता सकता हूं कि आपने ये जो पॉलिसी बनाई, इस पॉलिसी हमें से हमें ये नुकसान हुआ, आपने जो ये पॉलिसी बनाई उस पॉलिसी से Jammu Kashmir के नागरिकों को ये नुकसान हुआ। किसी भी राज्य में, किसी भी केंद्र शासित प्रदेश में सरकार की प्राथमिकता ये होती है कि वहां के लोग सरकार से खुश होने चाहिए, वहां का ठेकेदार सरकार से खुश होना चाहिए, वहां का आम कारोबारी सरकार से खुश होना चाहिए। सरकारें यहां तक करती हैं, केंद्र सरकार भी कई जगहों पर कंसेशंस तक देती है। ठीक है, बताइए आपको ये माफ कराना है, चलिए आपका टोल माफ कर देते हैं, आपका जीएसटी माफ कर देते हैं, आपकी फलां चीज माफ कर देते हैं। वो सरकार करती किस लिए है, माफ क्यों करती है? वो सिर्फ इसलिए माफ करती है क्योंकि सरकार ये मानती है कि वो समाज की सेवा करने के लिए बनी है। सरकार ये मानती है कि वो आम आदमी को राहत देने के लिए बनी है। सरकार ये मानती है कि उसका काम है आम आदमी की भावनाओं को समझकर वो पॉलिसीज बनाना जिन पॉलिसीज से सरकार का भी काम चले और आम आदमी को भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। ये सब कुछ, ये सब कुछ एक अच्छी सरकार की निशानियां हैं। केंद्र में जो पॉलिसीज बन रही हैं, जिन पॉलिसीज को पूरे देश पर लागू किया जा रहा है, उन पॉलिसीज में से कई पॉलिसीज ऐसी होंगी जिन पॉलिसीज का Jammu Kashmir को नुकसान हो सकता है। उस पर पुनर्विचार करना और यहां की सरकार का केंद्र की सरकार को यह बताना कि जी ये जो पॉलिसी आपने बनाई है ये दिल्ली में तो ठीक है, ये पंजाब में तो ठीक है, ये यूपी में तो ठीक है, लेकिन जब आप इसको Jammu Kashmir में लागू करेंगे तो इससे आम लोगों को ये नुकसान हो सकता है। ये तमाम बातें केंद्र के समक्ष रखना और इन तमाम बातों पर केंद्र का एक विचार बनाना और उसके बाद केंद्र को पुनर्विचार करने के लिए मजबूर करना, ये सारा काम सरकार का है। सत्ताधारी दल शायद जमीनी स्तर पर जो कारोबारी परेशान हैं, शायद सत्ताधारी दल को आहट तो आ गई होगी, लेकिन आहट आने के बावजूद सरकार के समक्ष जिस रूप में और जिस रंग में इन सभी बातों को रखना चाहिए था, आम कारोबारी कहता है, आम Jammu Kashmir का नागरिक कहता है कि दल जो है वो असफल हुआ है इन तमाम बातों पर। जहां सत्ताधारी दल को विचार करना है, वहीं पर विपक्ष को भी विचार करना है, क्योंकि विपक्ष को भी चुनाव में उतरना है, सत्ताधारी दल को भी चुनाव में उतरना है और चुनाव में उतरने के बाद ही जाकर मुख्यमंत्री की कुर्सी पर किसी ने बैठना है। दोनों पक्षों को सोच सोच विचार करना होगा, क्योंकि अगर ये दोनों पक्ष आज सोच विचार नहीं करेंगे तो आम लोगों ने अगर कोई तीसरा फैसला कर लिया तो वो तीसरा फैसला सत्ताधारी दल को तो भारी पड़ेगा ही पड़ेगा, लेकिन विपक्ष को भी बहुत बुरी तरीके से भारी पड़ सकता है। दिल्ली उसकी एक मिसाल है। दिल्ली में कांग्रेस सत्ता में थी, भाजपा विपक्ष में थी, लेकिन लोगों ने न सत्ताधारी दल का साथ दिया न विपक्ष का साथ दिया और एक तीसरे दल के साथ चल पड़े। आम आदमी पार्टी की दिल्ली में सरकार बन गई। ये एक बहुत बड़ी मिसाल है कि छोटे राज्यों में लोग जब फैसला कर लेते हैं वो किसी के भी हक में कर सकते हैं, और जहां जनता जनार्दन हो, जहां जनता ही तय करने वाली हो कि यहां सरकार कौन बनाएगा, वहां किसी भी दल को कभी भी यह नहीं सोचना चाहिए कि हमारी नैया अगर पिछली बार फलाने पार लगाई थी, इस बार भी वही पार लगाएगा।